कसक पार्लर से लौट रही थी कि कसक को देखते ही कसक की मां तुलसी की आंख में आंसू आ जाते हैं। कसक, कितनी मासूमियत है तेरे चेहरे पर। ऐसा करके कहीं मैं कुछ गलत तो नहीं कर रही ना? माँ, आहिस्ता बोलो, कोई सुन लेगा। नहीं माँ, तो कुछ गलत नहीं कर रही। इस आंगन की तुलसी ने इस घर की सब पीड़ा हमेशा ही ली है, पर इस बार मेरी बारी है। तभी तुलसी का पति कुमार भी आ जाता है और वो माँ बेटी की ऐसी बातें सुनकर भावुक होकर खुद का सिर पीटने लगता है। बाबा नहीं, ये आप क्या कर रही हैं?
सारा दोष मेरा ही है बेटा। अगर मैं ये गरीबी तुमको ना दिखाता तो आज तुझे ये समझौता नहीं करना होता।
समझौता? कैसा समझौता बाबा? मैं खुश हूँ और गरीबी तो हम जैसे लोगों का गहना है, तो इसे पहनते हुए किसी को क्या दोष देना बाबा? और सुनो, मेरी ओर देखो, आप गुरूर हो मेरा बाबा, दुनिया के सबसे बेस्ट पिता हो आप। मुझे आपसे या माँ से कोई शिकायत नहीं है। और कुमार अपनी बेटी को गले लगाता है। तभी कमरे से कसक की छोटी बहन रिया और भाई चिंटू निकल कर आते हैं। वो भी भावुक होकर अपनी दीदी को गले लगाते हैं। कसक अपने परिवार को सहारा तो देती है, मगर खुद के आंसुओं को अंदर ही दबा लेती है। वह उठकर अपने कमरे में जाकर दरवाजा बंद कर देती है। वह मजबूत बेटी आईने के सामने जाकर चेहरा देखती है। अभी उसकी उम्र भी कहाँ पकी थी। तभी खिड़की खुलने की आवाज होती है और वह पलटकर देखती है तो एक लड़का उसका मुंह बंद करके उसे पीछे से थामता है। अंबुज, तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? जाओ यहाँ से।
यहाँ से या तुम्हारी जिंदगी से भी कसक।
दोनों की आंखों में दिल टूटने के भरपूर आंसू थे। हमारा साथ यहीं तक था अंबुज। कुछ रिश्तों को सुंदर मोड़ पर बिछड़ जाना ही सही होता है।
भुला पाओगी मुझे कसक?
किसने कहा मैं भूल जाऊंगी तुम्हें? नहीं अंबुज, तुम तो मेरे जीवन में अलमारी में रखी किताबों की तरह हो, जिस पर कितनी ही धूल जम जाए तब भी वो उतनी ही सुंदर रहती हैं। मैं तुम्हें हर उस पल में याद करूंगी जब आसमान में एक भी तारा नहीं होगा, पर मेरे जीवन में दुख ढेर सारा होगा, और जब सभी तारे चांद को घेरे होंगे और मेरे जीवन में सुख के ढेरे रहेंगे, तब भी तुम्हें याद करूंगी। मैं जानती हूँ पागल, इस प्यासे अंबुज का जीवन ये कसक ही थी, पर बस।
कसक, मत करो ये शादी।
बस अंबुज, ऐसा बोलकर मुझे कमजोर मत करो और जाओ यहाँ से।
क्या आज रात मैं यही रुक सकता हूँ? तुम्हारी गोद में सिर रखकर तुम्हें रात भर निहार सकता हूँ।
अगले दिन कसक की शादी थी, मगर फिर भी वह कमजोर पड़कर अंबुज को वहीं रोक देती है। अंबुज उसकी गोद में सिर रखता है। एक प्रेमी के लिए दुनिया का सबसे महफूज ठिकाना उसकी माशुका की गोद ही होती है, है ना दोस्तों?
कसक, क्या मैं आखिरी बार तुम्हें चूम सकता हूँ?
कसक नजरें झुका लेती है और अंबुज कसक की ओर बढ़ता है।
बाहर बिजलियां कड़क रही थी और अगले दिन कसक की शादी का दिन आता है। खूब जोरों शोरों से तैयारियां होती हैं। बारात दरवाजे पर थी। आईने के सामने खड़ी दुल्हन बनी कसक खुद को इस तरह अंबुज की दुल्हन बना देखना चाहती थी, मगर कुछ सपने जब चूर हो जाते हैं तो उनके टुकड़े आंखों में छुपकर उम्र भर आंसू ही लाते हैं। सखियां कसक को तैयार कर बाहर चली गई थी। वह आईने के सामने खड़ी होकर अंबुज की हर छाप भुलाने की कोशिश कर रही थी कि तभी उसे ऐसा लगता है कि उसे छिपकर कोई देख रहा है। वह पलटकर देखती है तो दरवाजे की ओट में उसी की उम्र का एक लड़का उसे देख मुस्कुरा रहा था। कसक तुरंत दरवाजा लगा लेती है। उधर कसक की सखियां दरवाजे पर बारात के स्वागत में दांत चिराए खड़ी थी। खीखी करती हुई सखियां देखती है कि दुल्हा घोड़ी जैसे ही उतर रहा था उसके कदम लड़खड़ाते हैं और उसका सेहरा नीचे गिर जाता है। सेहरे के नीचे एक पचपन साठ बरस का पके बालों वाला बूढ़ा निकलता है। ये देख सखियां चौंक गई थी। आधे मेहमान चौंक गए थे। सब तुलसी और कुमार का चेहरा ताक रहे थे। कसक कसक जल्दी सुन, तेरे माँ बाबा तेरी शादी तो एक बूढ़े से करा रहे हैं। कितना बूढ़ा था वो माधवी? यार मेरी तो बाबा से बहुत बड़ा लग रहा था। अरे हाँ कसक, वो तो कुमार अंकल से भी बड़ा लग रहा था। इधर आ देख। सखियां कसक को खिड़की पर लाकर दिखाती हैं कि तभी धूले विनायक की नजर दुल्हन कसक पर पड़ती है और वो मुस्कुराता है, तो बदले में कसक भी मुस्कुराती है। उधर मेहमानों में खलबली मच गई थी। तुलसी भाभी जी, ये क्या किया आपने अपनी कसक के साथ? एक बूढ़े से शादी करा दी। भाभी जी, बीस बरस की छोरी का ब्याह इस पचपन साल के बूढ़े से, ये कलयुग में कैसा सतयुग चला रही हो तुम भाभी? इनकी चुप्पी से तो लगता है इन्होंने अपनी बेटी को अंधेरे कुएं में ही धकेल दिया है। अरे ऐसी भी क्या आन पड़ी थी, बेटी अगर संभली नहीं जा रही थी तो जहर ही दे देते उससे कुमार भाई साहब। अरे सुशीला, ये जहर देने जैसा ही तो है। एक ऐसे आदमी से हमारी कसक की शादी हो रही है जो इसे किसी भी तरह का सुख नहीं दे सकेगा। तभी कसक पीछे से जोर से चिल्लाती है, बस करिए आप सब, बस एकदम मिल गया सबको आज का नया व्हाट्सएप गॉसिप। मेरे बाबा कुछ बोल नहीं रहे तो इसका ये मतलब नहीं कि आप सब उनकी छाती पर ही चढ़ जाएंगे। हाँ कर रही हूँ मैं एक बड़ी उम्र के शख्स से शादी, अपनी मर्जी से कर रही हूँ। आप सबको अगर मेरी जिंदगी की इतनी ही चिंता है तो आओ सब आकर मेरे घर का राशन लेकर सब खर्चा उठा लो। मेरे बाप के सिर दो बेटियों की जिम्मेदारी उठाकर अपने सिर पर बिठा लो। है हिम्मत? अरे है क्या? है तो आओ ना सब, आओ सब आगे। सब चुप क्यों हो? कहाँ गई सबकी फिक्र? अरे सुशीला आंटी, आपके तो गले में बहुत मोटी सोने की चेन है, मैं तो आपकी ही बेटी हूँ। लाइए मुझे ये चेन तोहफे में दे दीजिए ना, लाइए दीजिए। पर वो औरत तुरंत अपनी चेन छिपा लेती है। देखा, एक चेन नहीं जो दे सकती मुझे, वो मेरी उम्र भर के चैन की फिक्र कर रही है। <laughs> पंडित जी, अरे इतना सन्नाटा क्यों है भैया? थोड़ा माहौल को रॉक करने के लिए प्लीज सब मंत्र and all right, this is शादी टाइम।
और कसक दरवाजे पर खड़े विनायक का हाथ पकड़कर खुद उसे मंडप तक लाती है और दोनों के फेरे होने लगते हैं। तुलसी और कुमार डबडबी आंखों से एक दूसरे की ओर देख रहे थे।
बहन जी ने सच ही कहा तुलसी, मैंने तो अंधे कुएं में धक्का दे दिया हमारी बेटी को।
ए जी, सो हो गया सो हो गया। और आखिर ये कोई नई बात तो नहीं है। पहले के समय में ऐसे ही शादियां होती थी और चलती भी थी। ये तो भाग्य खुले हैं हमारी कसक के। इस गरीब खाने से निकलकर वो राज करेगी वहां, छोटी ठकुराइन बनकर। और विनायक जैसे ही कसक की मांग भरता है, उधर कुमार के पास एक मैसेज आता है। कुमार उस लड़के की ओर देखता है और फिर से अजीब हंसी हंसता है। इसका मतलब कसक का यह विवाह एक सौदा था। कसक विदा होकर जाने लगती है। माँ, बाबा, रिया और चिंटू का सबसे अव्वल जगह एडमिशन कराना। इनके सपनों को पंख देने में कोई भी कमी नहीं रहनी चाहिए। कसक के छोटे भाई बहन कसक के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगती हैं। विनायक और कसक माँ पिता का आशीर्वाद लेने के लिए झुकते हैं तो विनायक खड़ा ही रह जाता है। कोई बात नहीं कसक, शादी के बाद पत्नी को झुकना सीख लेना चाहिए। घर में शांति बनी रहनी चाहिए। विनायक कसक से शादी कर मूछों को ताव दे रहा था। कसक की डोली में बैठने वाली होती ही है, तभी तुलसी उसे फूलों की टोकरी देती है। ले बेटी, कुंवारियों के लिए ही रस्म भी कर दे, जिसको ये फूल मिले उसकी भी किस्मत तेरी तरह जाग सके, ताकि वो भी तेरी तरह राज करे। कसक तुलसी के हाथ से टोकरी लेकर सारे फूल अपने पाँव में डालकर उन्हें कुचल देती है। माँ, इन सब की उम्र पकने में समय है, इनको अपने सपनों को जीने का समय है। मेरे जैसे समझौते का सौदा करना भाग्य है, तो ऐसा भाग्य किसी को ना मिले। मैं यही दुआ करूंगी। अपना ख्याल रखना माँ। बाबा की लाडली अब डोली में बैठकर विदा हो रही थी, तभी वह देखती है उसकी डोली उसके प्रेमी अंबुज ने उठा रखी है, जिसके एक हाथ में शराब की बोतल है जो चलते समय गिरकर टूट गई थी और अंबुज के पांव में उससे जख्म हो गए थे। मुझे माफ करना अंबुज, एक घर बसाने को मैंने हमारे इश्क का कत्ल कर दिया, माफ करना। कसक अपने हाथ का कंगन निकालकर अंबुज की ओर फेंकती है और अंबुज वह कंगन थामकर वहीं सड़क पर बैठ विलाप करने लगता है। डोली अगले मोड़ पर मुड़कर ओझल हो गई थी, पर अंबुज वहीं बैठकर रोता रहा बस।
मैं तुम्हें बता भी ना सका कि मैं शहर, ये देश छोड़कर जा रहा हूँ कसक।
कसक विनायक के साथ अपने ससुराल पहुंचती है, जहां दरवाजे पर उसकी सास खड़ी थी। देखने में एकदम सरल, सीधी और सिंपल। कसक उसे देखकर अपनी दादी की याद आ जाती है। ऐसा लग रहा है जैसे अपनी दादी से मिल रही हूँ। दादी नहीं माँ जी कहो, मैं विनायक की माँ यानी सास हूँ तुम्हारी, चंदा रानी। आओ अंदर आओ और इस वीराने को अपनी हंसी खिलखिलाहट से रोशन कर दो। कसक घर में प्रवेश करती है, तभी वही लड़का फिर से आता है और कसक से हाथ मिलाता है।
हेलो, वेलकम होम छोटी माँ।
कसक के लिए छोटी माँ सुनना अजीब था। विक्रांत तो उससे भी उम्र में पैंतालीस बरस बड़ा ही नजर आ रहा था। ले मिल ले बहू, अपने बड़े बेटे से मिल ले। अब से इन बेलगाम घोड़ों को लगाम लगाकर तुझे ही सीधा करना है। <laughs> वहां खड़ी सब औरतें हंसती हैं और रात का समय आता है। बूढ़े विनायक और कच्ची उम्र की कसक का पहली रात का समय। कसक देखती है कि बिस्तर से लेकर कमरा सब गुलाब से सजा था।
कसक दुल्हन बनी बिस्तर पर बैठी हुई थी और विनायक दरवाजे के भीतर आकर दरवाजा बंद करने लगता है कि तभी कसक की देवरानी संतोष आकर कसक को बाजू में बुलाकर उसके कान में कुछ फुसफुसाती है, जिसे सुनकर कसक के होश उड़ जाते हैं, मगर फिर भी वह संतोष को कुछ बताती और कसक जो जवाब देती है उसे डायरी में नोट करके बाहर खड़ी सास को दे देती है और विनायक दरवाजा लगाकर मुस्कुराते हुए कसक की ओर बढ़ रहा था। कसक उसे बढ़ता देख घबराकर बिस्तर को मुट्ठी में भींच रही थी। उधर सड़क पर बड़ा अंबुज कांच के टुकड़ों को अपनी मुट्ठी में भींचकर अपने अंदर के दर्द को बाहर के दर्द से दबाने की कोशिश में चीख रहा था।
कसक!
देखिए आगे क्या होगा। कसक की ये छोटी माँ बनने की जर्नी, कौन है ये विनायक और आखिर संतोष ने अपनी डायरी में ऐसा क्या लिखा होगा? एक आम जिंदगी जीने वाली कसक कहीं इस आलीशान महल में आकर कैद तो नहीं हो गई? विनायक कसक के करीब आता है और कसक सहम जाती है। बाहर तूफान भी पूरे जोश में था, खिड़कियां कड़क रही थी। कुछ देर बाद कसक करवट लिए अपनी ओर सो रही थी और उस ओर पीठ मोड़े विनायक सो रहा था। कसक अपने हाथों में लगी मेहंदी छटकने की कोशिश कर रही थी। सोचा था तुम्हारी नाम की मेहंदी लगाऊंगी अंबुज, पर ये तो मैं समझौते की सुहागन बनकर रह गई हूँ। मुझे माफ करना अंबुज, मुझे माफ करना। खून से सने हाथ लिए तूफान को चीर अंबुज अपने घर पहुंचता है और किवाड़ों पर खून के हाथ की छाप लगा देता है।
कसक आओ भी, आओ तो कसक।
अरे बाबा क्या है? और अंबुज कसक को अपने घर के किवाड़ के सामने ले जाकर खड़ा कर देता है। वहां पड़ी रंग की बाल्टी में दोनों अपने हाथ रंगते हैं और एक साथ अपने हाथ की छाप दरवाजों पर लगा देते हैं।
ये हमारी दुनिया है कसक, यहाँ हम तुम इस पूरे जहान से छिपकर आकर रहने लगेंगे।
हाँ अंबुज, तुम्हारी बाहों की गर्मी मुझे हर सर्दी में राहत देगी और इस घर की मजबूत छत हमें हर तूफान से बचाएगी। कसक अंबुज एक दूसरे के चेहरे को थामकर गले लगते हैं। उधर आंसुओं के सिवा अंबुज और कसक के हिस्से में कुछ नहीं आया था। अंबुज अपना बस्ता पैक करता है और घर बंद करके तूफान में ही कहीं चला जाता है, शायद कसक की जिंदगी से बहुत दूर, बहुत बहुत दूर। अगले दिन कसक सोकर थोड़ा लेट उठती है। तभी उसकी देवरानी संतोष खी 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 करते हुए उसके पास आती है। वो जीजी, मुझे उठने में थोड़ी देर हो गई, माफ करिएगा। पर संतोष उसके पांव छूती है। अरे नहीं नहीं छोटी भाभी, आप मुझको दीदी क्यों बुला रही हैं? आप तो मेरी जेठानी हैं, मुझ पर हुक्म चलाइए ना। <laughs> कसक को संतोष के ऐसे सपोर्ट करना अच्छा लगा और वह कसक से आगे कुछ कहती कि तभी दरवाजे के बाहर खड़ी मालती संतोष को इशारा करती है। ये माँ जी ऐसे इशारे में क्यों बात कर रही हैं? अंदर आइए माँ जी। नहीं, मैं अशुद्ध हूँ, एक विधवा सुहागन के कमरे में नहीं आ सकती। संतोष, तू ही पूछ इससे। जेठानी जी, और कल रात कैसी बीती? विनायक भाई साहब ने प्यार दिखाया अपना या नहीं? कसक को थोड़ा असहज महसूस होता है। वो कल रात जब वो अंदर आए तो विनायक कसक के करीब जाकर अपना तकिया उठा लेता है और बिस्तर की दूसरी ओर जाकर करवट मोड़ सोने लगता है।
घबराओ नहीं, तुम्हें घर की बहू, बच्चों की छोटी माँ और परिवार की छोटी ठाकुराइन बनाकर लाया हूँ। मेरी वासना मिटाने का सामान बनाकर नहीं। तुमने इस शादी एक समझौते से की है तो तुम्हारा काम है मेरा घर परिवार बनाए रखना, बाकी मुझे कुछ नहीं चाहिए।
कसक जिसे अब तक राक्षस समझ रही थी, वह विनायक असल में मन का अच्छा निकलता है। ये जान वह रोते हुए सो जाती है। हाय मोरी मैया, मतलब कुछ नहीं हुआ कल रात? जी नहीं जी जी। सत्यानाश, ठाकुर के घर में घर की आई बहुएं अपने पति को प्यार देने से कभी नहीं चूकती हैं। संतोष को देख, शादी के पहले साल में ही दो जुड़वा बच्चे और पांच साल में दो और बच्चे करके ठाकुर परिवार के बीच का नाम ऊंचा किया है। <laughs> माँ जी आप ही ना, सब ऊपर वाले का आशीर्वाद है। आज सब विदेश में पढ़ रहे हैं जेठानी जी, वो कुछ ऊंची वाली पढ़ाई करने गए हैं विलायत में। हर हफ्ते वीडियो कॉल भी करते हैं मुझको, सब ठाकुरों का रुतबा है। तुझसे पहली वाली बड़ी बहू शादी के पांच में ही एक लड़का एक लड़की पैदा कर चुकी थी, पर पता नहीं उसके बाद उसके घर को कैसा घुन लगा, परसों तक वो एक भी बच्चा और नहीं कर सकी। और माँ जी आप? कसक ने हिम्मत करके पूछा, तब मालती ने उसे घूरा। वह कुछ बोलती कि तभी संतोष जवाब देती है, माँ जी ने तो बहुत सारी फौज पैदा की थी ठाकुरों की, पर जंग लड़ने से पहले ही एक एक कर कर सब शहीद हो गए। ले दे के बचे मेरे पति और एक तुम्हारी, एक बहन है वो भी विदेश में सेट है, बेचारी माँ जी। संतोष, खड़ी हो, ये बाकी काम कौन करेगा? और लड़की तुम सुनो, ठाकुरों के घर में आई हो तो थोड़े नियम कानून जान लो। पति तुम्हारा है तो रिझाना भी तुम्हें ही पड़ेगा। आज फिर कोशिश करो, जल्दी मुझे तेरे पेट में छोटा ठाकुर चाहिए। माफ करना माँ जी, पर अगर लड़की हुई तो? तो वो कभी ठाकुर नहीं कहलाएगी। लड़की हुई तो पल लेगी किसी कोने में, दो टुकड़ों में, और फिर ब्याह देंगे उसको भी जैसे मेरी बेटी को भेज दिया कहीं। वैसे भी ऐसे ही होता है बड़े परिवारों में, यही ठाकुरों की शान है। <laughs> कसक के तो होश ही उड़ गए थे। मालती हंसते हुए वहां से चली जाती है, पर कसक बार बार मालती की ही बात सोच रही थी। तभी उसका ध्यान एक बात पर जाता है। इन्होंने बताया कि विक्रांत की एक बहन भी है, मगर मुझे तो किसी ने भी नहीं बताया इस बारे में। आखिर कहाँ है वो? कसक नहा धोकर तैयार होकर प्यारी सी बनकर बाहर आती है। आज उसका पहला दिन था तो वो पूरे घर का चक्कर लगाकर देख रही थी। तभी विक्रांत उसके सामने आ खड़ा होता है।
हेलो छोटी माँ।
हेलो विक्रांत। और विक्रांत झुककर कसक के पांव की ओर बढ़ता है तो ये देख कसक बड़ी खुश होती है। पैसों का महल होने के बावजूद भी ठाकुर साहब ने अपनी औलाद को संस्कार अच्छे दिए हैं। पर विक्रांत कसक के पांव छूने की बजाय वहां एक मुट्ठी कॉकरोच डाल देता है। आह, आउच, कोई बचाओ, मुझे कॉकरोच से बहुत डर लगता है।
लगना भी चाहिए डर। जो तू मुंह उठाकर इस घर में आई है ना, तुझे तो अपनी औकात से भी डर लगना चाहिए। क्यों, सही कहा ना छोटी माँ? <laughs> माँ my foot, सुन मेरी बात लड़की, ये दौलत मेरी है, इसमें से तुझे कौड़ी नहीं लेने दूँगा, चाहे इसके लिए मुझे अपने बाप के खिलाफ ही क्यों न जाना पड़े।
कसक विक्रांत का ऐसा रवैया देखकर एकदम डर गई थी। वह लंबी साँसें लेते हुए आगे बढ़ रही थी कि तभी अगले कमरे में आईने के सामने उसे अपनी ही उम्र की एक लड़की नजर आती है, जो सिर पर चुन्नी ओढ़े बहुत रो रही थी। ये जरूर विक्रांत की बहन होगी, माधुरी। इसमें मेरी क्या गलती है जो मैं एक लड़की पैदा हो गई। आज लड़की कहकर मेरा बचपन खराब कर दिया। कल शादी होकर अगर मैंने औलाद ना की तो यही सब मुझे बांझ कहेंगे, और अगर मैं विधवा हो गई तो नागन, सापन, डायन जैसे शब्द मुझे पुकारा जाएगा। इतना जुल्म क्यों भगवान? गौरी, दुर्गा, राधा, सीता, इन देवियों के तो हर रूप हर पहलू को पूजा जाता है, जबकि वो भी तो आखिर औरत ही थी, क्योंकि उनमें थी उनकी दिव्य शक्तियां, इसलिए ना। कसक सब सुनकर माधुरी के करीब जाकर बोल पड़ती है, पर मेरा मानना तो ये है कि जो औरत सृजन कर सकती है, खुद में से नया जन्म दे सकती है, उस औरत से बड़ी दिव्य शक्ति और किसमें होगी? औरत होना अभिशाप नहीं है माधुरी, औरत होना भाग्य की बात है। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवताः, अर्थात जहां नारी की पूजा नहीं वहां तो देवता भी वास नहीं करते। तुम फिक्र मत करो माधुरी, तुम्हारा भी वक्त आएगा। मैं जानती हूँ तुम्हारे साथ क्या क्या बीती है, हर पल इस माटी के शरीर में कैद सही होगी तुमने। माधुरी कसक की बातें एक टक सुनते जा रही थी। तभी वह अपने सिर से दुपट्टा हटाती है और एक बहुत स्टाइलिश ड्रेस में जाती है। कसक ये देख हैरान थी। हो दादी अम्मा, बीच में काई को बोली तो काई को, मैं मेरे प्ले की रिहर्सल कर रही थी और तुम यहाँ यत्र तत्र करने लग गई। ब्रो चिल, ये ज्ञान की जरूरत मुझे नहीं, शायद तुम्हें है। एंड व्हाट वक्त, मेरा वक्त तो यही है। After all I am Vinayak Thakur's daughter. कसक के तो होश उड़ गए थे माधुरी की बात सुन। माधुरी को देखकर तो कहीं भी नहीं लग रहा था कि इस पर यहाँ कोई लड़कियों वाला टॉर्चर हुआ है। क्या प्ले? नाटक ब्रो, नाटक। hindi समझ आती है ना? पढ़ी लिखी तो हो ना तुम, या मेरे डैड बस शोपीस का चीप सस्ता नकली माल उठाकर घर में ले आए हैं। <laughs> तभी विक्रांत भी वहां आ जाता है और माधुरी के कंधे पर हाथ रख उसी की बात पर हंसता है।
अरे माधुरी, ऐसे नहीं बोलते, ये हमारी छोटी माँ है, नई आई है तो ये प्यार जताने का नाटक कर हमारे हिस्से की जायदाद भी तो लेगी। वेरी स्मार्ट लेडी। <laughs> चलो पाँव छुए इनके।
और माधुरी कसक के पांव छूने के लिए हाथ बढ़ाती है और उसके पांव में चिकोटी काट लेती है। कसक दर्द से बिलख कर रोती हुई बाहर आती है। पास खड़ा विनायक कसक की ओर देखता है।
जानता हूँ, मेरे बच्चों की हरकत होगी कुछ, पर वो मेरी औलाद है। हाँ मुझसे थोड़ा दूर हो गए हैं, लेकिन ठाकुर परिवार से हमेशा जुड़े रहे। तुम्हें इसका ध्यान रखना होगा। उम्र में चाहे तुम उनसे छोटी हो, मगर अब माँ हो तुम उन दोनों की। चाहे उनकी खुशी के लिए तुम्हें रिमोट की तरह उनकी हर बात क्यों न माननी पड़े, पर मेरे बच्चों को कभी हर्ट ना करना कसक।
कसक विनायक की बात सुनकर भी एकदम भौचक्की थी। कल रात में जो विनायक उसकी नजर में महान बना था, वो आज फिर से समाज का वही मर्द नजर आ रहा था जो घर के बाहर का स्टेटस तो बनाए रखता है, लेकिन घर के अंदर की सड़ांध उसे कभी नजर नहीं आती। कसक इस घर में एकदम अकेले पड़ गई थी। जब अपने प्रेमी के बजाय लड़कियां ब्याह दी जाती हैं किसी समझौते के साथ, तो उनका प्यार बरसता है फिर आंखों से, घर के किसी कोने या बाथरूम के फर्श पर। कसक भी बाथरूम के फर्श पर सिकुड़ कर बैठी थी। पास का नल चालू था ताकि उसके रोने की आवाज किसी को सुनाई ना दे। अंबुज, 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 ये क्या हो गया? उधर हवाई जहाज में चढ़ते हुए अंबुज के कदम कसक की पुकार से एकदम ही रुक जाते हैं। वह पलटकर देखता है तो वहां कोई नहीं था और वह अंदर चला जाता है। प्लेन के दरवाजे बंद हो जाते हैं। उधर कमरे का दरवाजा खुलता है और कसक हाथ में दूध का ग्लास थामे सज धज कर आज फिर सास और संतोष के कहने पर विनायक को रिझाने का प्रयास करती है, पर विनायक दूध पीकर पीठ मोड़कर सो जाता है। अगले दिन संतोष और मालती आकर उसे फिर वही पूछती हैं, जेठानी जी, कल रात कुछ हुआ या नहीं? नहीं जीजी। देवरानी है वो तेरी, संतोष बोले से। सब कुछ हम ही सिखाए क्या? अपने घर से कुछ सीख कर नहीं आई क्या तू? चल संतोष, इस घर में बड़ों की बात कोई नहीं मानता। एक पति नहीं संभाला जा रहा इससे। मेरे टाइम में कोई सिखाने वाला नहीं था। मुझे अपने पति का ध्यान रखना, तब भी आठ बच्चे जने मैंने। कोई तुम लोगों की तरह फाइव जी से डाउनलोड नहीं करे। पर आजकल की लड़कियों को बच्चों के नाम से फिगर याद आता है। सुबह पहले खुशखबरी सोची थी, पर नहीं। संतोष, चल रही है या नहीं यहां से? जी माँ जी। हाँ, आठ बच्चे? हाय दैया, सही कहा, बच्चे तो माँ जी आपने फाइव जी की स्पीड से ही किए हैं। दिन बीतते गए। माधुरी और विक्रांत की बदतमीजियां अपनी छोटी माँ के साथ वैसी ही चल रही थी। वहीं विनायक आदमी अच्छा था, मगर कसक का कभी पति नहीं बन सका। वह तो उसकी ओर प्यार नजर से देखता भी नहीं था। उधर संतोष और मालती हर तरह से कसक की कोख बढ़ने के लिए कोशिश कर रही थी। और एक दिन कसक जब सुबह सो रही थी, तब उसके पास खड़ी संतोष और मालती ने उसके मुंह पर पानी से भरी बाल्टी उड़ेल दी। कसक हड़बड़ाहट से उठती है और देखती है कि जो मालती कमरे में आने से मना कर रही थी वह उसके पास खड़ी है और कसक को इस तरह से क्यों उठाया गया था। माँ जी, क्या हुआ? महारानी जी चलिए बाहर आइए, आपको आपके सुंदर कर्म बताते हैं।
कसक बिस्तर से उतरने के लिए जमीन पर पांव तो रख रही थी, मगर आगे जो होने वाला था उसके बाद उसके पांव तले जमीन खिसकने वाली थी। मालती और संतोष के क्रूर रवैये के साथ ही कसक भीगे बदन के साथ कमरे से बाहर आती है तो वहां विनायक, माधुरी और विक्रांत पहले ही खड़े थे। विक्रांत और माधुरी एक दूसरे को ताली मार खुश हो रहे थे कि तभी मालती विनायक के पास आती है। अब बता बेटा, इसका क्या करना है? कसक इतना जानती थी कि चाहे कोई भी बात हो, कितनी ही बड़ी बात हो, विनायक कसक का साथ जरूर देगा। पर
मुझे क्या पता माँ, आपके बीच का मामला है। क्या मैं आप घर की औरतों की ही चौकसी करने बैठा रहूं? मुझे और भी काम है। अब मैं तो अपने छोटे भाई की तरह सब छोड़ छाड़ कर विदेश नहीं भाग सकता ना।
ये सुन संतोष शर्मिंदा होकर नजर झुका लेती है और विनायक कसक का साथ देने की बजाय अपना बैग लेकर वहां से चला जाता है। तभी माधुरी पूरी महफिल चीर कर रसोई घर में पानी पीने के लिए जैसे ही जाती है, तभी मालती इतना जोर से चिल्लाती है कि घबराहट से माधुरी के हाथ से पानी का ग्लास छूट जाता है। माधुरी, इतना भी नहीं पता क्या तुझे कि जब महीना चढ़ता है तो रसोई घर में नहीं जाते हैं? माधुरी ये सुन चिढ़ जाती है। ओहो दादी, कोई पाप तो नहीं किया मैंने, पीरियड्स ही तो है। जो कायदे पुरखों से चल रहे हैं उसमें तुम तुम्हारे फैशन वाले नियम मत घुसाओ। और विक्रांत, तू यहाँ क्या कर रहा है? जनानियों की बातें सुनकर ज्यादा चाशनी मिल रही है क्या तुझे? विक्रांत अपनी दादी की बात सुनकर सक पकाकर जाने लगता है।
आ, रुको डैड, मैं भी आया। ये सब इस छोटी माँ की वजह से ही हो रहा है। तुझे तो मैं छोड़ूंगा नहीं।
विक्रांत को जाता देख मालती माधुरी को घूर रही थी। विनायक ने तुम दोनों को ज्यादा ही छूट दे रखी है, पर कम से कम जब महीना चढ़ता है तो थोड़ी मर्यादा रखनी चाहिए या नहीं? इस समय कैसे उठना चाहिए, कैसा बैठना चाहिए, किसी चीज को छूना चाहिए, किससे बचना चाहिए, क्यों ध्यान नहीं रखती है तू माधुरी? माँ जी, इसकी गलती थोड़ी है। अब जब इसकी माँ को ये सब बताना था तब तक तो वो राम जी को प्यारी हो गई, बेचारी बिन माँ की बच्ची। पर बेटा, कम से कम अपने मासिक धर्म का तो ध्यान रखना चाहिए ना। माधुरी की आंखों में दादी की डांट और संतोष की ऐसी बातों से आंसू आ गए थे। ये देख कसक को तकलीफ होती है और कसक अपना मुद्दा भूलकर माधुरी के लिए आवाज उठाती है। एक मिनट संतोष, किसने कहा ये बिन माँ की है? शायद मैं इस घर में माधुरी के माँ के औहदे पर ही आई हूँ। और क्या सीखना चाहिए इन दिनों? नहीं, मैं पूछती हूँ, क्या अलग सीखने की जरूरत है इन दिनों में? वही जो बरसों से होता आ रहा है कि जब महीना चढ़े तो बाप, दादा, भाई और घर के मर्दों के सामने ज्यादा ना आए। क्या पता कब कपड़ा खराब हो जाए वो लोग देख ले। ये बाहर के अतरंगी पैड शैड लेने के बजाय घर का बनाया सूती कपड़ा क्यों नहीं लगाती है? कभी इसे छुआ, कभी उसे छुआ, ये गंदा किया, वो गंदा किया, कब आदत बदलेगी ये? अगले घर जाना है या नहीं माधुरी? माधुरी अपनी लाइफ में बहुत इंडिपेंडेंट और बोल्ड लड़की थी, लेकिन ये सोसाइटी के टैबूज अच्छे अच्छों की घी की बांध देते हैं। माधुरी भी डरपोक से सिमट कर नजरें झुकाए सब सुन रही थी। कसक माधुरी के करीब जाकर उसके सिर पर हाथ फेरती है। छुपाना ही क्यों है माँ जी? पीरियड संसार की हर औरत को आता है, तो छुपाना क्यों है? आप बताइए, किसे नहीं आते पीरियड्स या कभी नहीं आया हो?
आपको, संतोष को, आपकी माँ को या मेरी माँ को, माधुरी को या फिर मुझे? हाँ तुम्हें जेठानी जी, तुमको कब आया पीरियड्स? इस पंचायत के जमावड़े के पीछे का यही तो सवाल है। हाँ बोल बहू, सबको तो आया मगर तुझे यहाँ आए इतना वक्त हो गया, मगर तब भी तेरा एक बार भी महीना ना चढ़ा। वो क्या कहते हैं तुम सब, पीरियड्स, हाँ वो क्यों नहीं हुआ? हाँ माँ जी, मेरा तो माथा काफी दिनों से ठनक रहा था, क्योंकि जेठानी जी के आने के बाद तो मैं पांच दिन के लिए रसोई घर में बैन ही हो गई थी, पर ये तो रोज ही जाए जा रही है। ऐसा काहे? तब जाकर मैंने मम्मी जी से कहा, मम्मी जी एक बात पूछूं अगर आप बुरा ना मानो तो, ये छोटी बहू इतना काम भी कर लेती है पर मासिक धर्म के चलते कभी बाहर क्यों नहीं रही? कहीं ऐसा तो नहीं कि इसको यहाँ के नियम कायदे कानून पता ही ना हो, या फिर इसे यहाँ आने के बाद से एक बार भी महीना ही ना चढ़ा हो। ये सुन संतोष और मालती एक दूसरे के चेहरे को तकने लगते हैं। तू एक काम कर संतोष, इसके कमरे में जा और अलमारी में सबूत ढूंढ। अगर वो चितकबरे फैंसी पैड का इस्तेमाल कर रही है तो पीरियड्स आने के बावजूद भी इसने रसोई घर में कदम रख सब अपवित्र कर दिया है और इसके लिए तो इसे सजा मिलेगी। संतोष मालती के कहे अनुसार ऐसा ही करती है। जब कसक व्यस्त थी तो वह उसके अलमारी में ताक झांक करती है और वहां उसे एक पैड का पैकेट मिलता है। मगर मम्मी जी, पैड का पैकेट तो मिल गया, जो बात मुझे पता चली है वो तो उससे भी बड़ी है। संतोष मालती को पैड का पैकेट दिखाती है। मम्मी जी ये पैकेट बंद है, यानी जेठानी जी के तो पीरियड्स आए ही नहीं है। संतोष, वो डायरी निकाल। कसक की पहली रात को जब संतोष ने कसक के कानों में खुसफुस किया था तब वह यह बोली थी, जेठानी जी अब तो हम दोनों सखियां बन चुकी हैं, तो अपने सब राज एक दूसरे से कह सकते हैं ना। हमारे यहाँ की परंपरा है कि बहू रानी के ससुराल में पहला पीरियड्स याद रखा जाए, तो आप भी अपनी तारीख बता दीजिए। कसक को संतोष की बात तो अजीब लगी थी, मगर फिर भी वह उसे बता देती है और संतोष वह डायरी में नोट कर मालती के पास ले जाती है। संतोष और मालती डायरी में तारीख पढ़ते हैं तो दोनों के होश उड़ जाते हैं। मम्मी जी इसका मतलब है इस बहू को तो ढाई महीने से पीरियड्स ही नहीं आए हैं और इतना ही समय विनायक और कसक की शादी को हुआ है। पर मम्मी जी इन दोनों के बीच तो कुछ हुआ ही नहीं, तो इसका मतलब ही किसी का पाप अपने पेट में लेकर इस घर की दहलीज में घुसी है। मालती और संतोष ये जान आग बबूला हो गई थी। अब बता, कहाँ है तेरी खून की नदियां? जब संसार की हर औरत को होता है तो तुझे क्यों नहीं हो रहा? बता दो जेठानी जी, जो भी बात है परिवार के बीच में ही रहेगी। विनायक भाई साहब भी यही बोलकर गए हैं। क्या ये सब आपने उनसे भी? हाँ हाँ हाँ, बहुत भोली बनी तू। शादी से पहले ही अपना कुंवारापन किसी और के साथ बांट कर आई है और भुगते मेरा बेटा। क्यों भला बात करती है? विनायक सब जानता है कि तू पेट से भी भारी है और अपनी चालाकी से भी। यही सिखाया था क्या तेरे माँ बाप ने कि जा बेटी रात किसी और के साथ बिता और जिंदगी किसी और के साथ? कसक मालती के तीखे वचनों से खूब लज्जित हो चुकी थी। उसकी सहनशीलता ने जवाब दे दिया था। वह हाथ जोड़कर फबक फबक कर रोती है।
बस करिए माँ जी, अब और ना गलत बोलिए। मैंने कुछ गलत नहीं किया, किसी से संबंध नहीं बने मेरे। सिर्फ मेरे पीरियड्स की डिले होने पर आप ऐसी धारणाएं बना ली। माधुरी, तुम तो मेरी उम्र की हो ना, तुम बोलो ना इन्हें कुछ। माधुरी कसक की ओर घूर कर देखती है। What I must say, यही कि तुम मेरी मां नहीं हो कसक। और बोलना क्या है, everything is crystal clear here. कौन जाने तुम्हारे किस किस से अफेयर थे, who knows, but at the end तुम तो बन गई ना द ठकुराइन। हाँ, कसक एकदम अकेली पड़ चुकी थी। उसके पास अपनी बात साबित करने का एक ही जरिया बचा था। अगर आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं तो मेरा आप टेस्ट करवा लीजिए। अगर मेरे ऐसे संबंध हुए होंगे तो उसमें आ जाएगा, मेरी प्रेगनेंसी का भी और बाकी भ्रम भी। ये सुन मालती को कसक पर जोरदार गुस्सा आता है और वो उसे तमाचा लगा देती है। बेशरम लड़की, ये सब करवाकर तू घर की बात बाहर ले जाना चाहती है ताकि ठाकुर परिवार का नाम मिट्टी में मिल जाए। एक तो अच्छे घर की औरतें अपने महीने चढ़ने की बात किसी से नहीं करती। लगता है तेरी माँ ने कुछ भी नहीं सिखाया तुझे। अब मैं जानती हूँ क्या करना है। अब आप क्या करने वाली है मम्मी जी? इस कसक के माँ बाप को फोन करके कहूंगी कि ले जाए इसको यहाँ से। ये अपवित्र लड़की हमारे परिवार लायक नहीं है। छी, आक्टू। मालती की ये बात कसक के तो पांव तले जमीन खिसक गई थी। उसे तुरंत अपने छोटे भाई बहन के चेहरे नजर आते हैं। वह मालती के पांव में गिरकर खूब गिड़गिड़ाती है। माची नहीं, ऐसा मत करो माची, प्लीज ऐसा नहीं करो। उधर विनायक की गाड़ी सिग्नल पर रुकती है तो उसकी कार की खिड़की पर खटखट होती है। वह कांच नीचे उतारता है तो वहां अंबुज था।
सर आपसे दो मिनट कुछ बात करनी है।
कार में विनायक के बगल में बैठा विक्रांत अंबुज को देख कुछ कुछ सोच में पड़ गया था और अंबुज ने विनायक से बात की और दोनों हंसते हुए एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं और अंबुज उतरकर बाहर आ जाता है।
कहा था ना कसक, तुम पुकारोगी तो रुक जाऊंगा और तुम्हें प्राउड जरूर महसूस कराऊंगा।
अंबुज प्लेन में सीट पर बैठ जाता है कि तभी उसे कसक की बात याद आती है।
अरे अंबुज, क्या यार, जब देखो विदेश जाने की बातें करते हो। अपने यहाँ रहकर भी तो तुम मुझे प्राउड महसूस करा सकते हो। इतनी दूर जाकर कराओगे तो मैं तुम्हें देख भी नहीं सकूंगी। बादल भी कितने हैं आसमान में, ये बड़ा हवाई जहाज भी नहीं दिखेगा।
<laughs> मेरी झल्ली, हमेशा ऐसे ही हंसते रहना।
और अंबुज प्लेन टेक ऑफ से पहले ही उतर जाता है। एक तरफ कसक के हंसने की दुआ मांगने वाला अंबुज कसक को अगर यूं गिड़गिड़ाता हुआ और इस दशा में देख लेता तो उस पर क्या बीतती। मालती कसक को जोर से ठोकर लगाती है और उसके माँ बाप को फोन करके आने को बोलती है। कसक के माँ बाबा तुलसी और कुमार आ जाते हैं। बेटे के माँ बाप तो समाज में सबसे दबने वाले जीव होते हैं। बेचारे हाथ जोड़ते हुए दोनों चौखट लांघते ही मालती उन दोनों को सब बक देती है। ये ठाकुरों के घर में कैसी इस्तेमाल की हुई लड़की भेज दी है तुमने? शादी के समय ये कुंवारी नहीं थी, किसी और से संबंध बने हैं इसके। ये सुन तुलसी लड़खड़ाकर कुमार के बाजुओं में गिरती है। कसक हाथ जोड़े हुए खड़ी थी।
एक बेटी के ऊपर क्या बीत रही होगी जो उसके माँ बाप के सामने उसके चरित्र के बारे में ऐसा कहा जा रहा था। वही उन माँ बाप पर क्या बीत रही होगी जो अपने जिगर के टुकड़े को काट कर अलग कर ससुराल तो भेज देते हैं, मगर ससुराल अब उनका जीवन नरक बना रहा था।
बहन जी, कुछ गलती हुई होगी समझने में, हमारी कसक ऐसी नहीं है।
हाँ समथन जी, हमारी कसक ऐसा नहीं कर सकती, आप ऐसी बातें ना करिए।
अब ये कर सकती है या नहीं कर सकती ये तो तुम दोनों इसे अपने घर ले जाकर पूछ लेना, अब इसकी यहाँ कोई जगह नहीं है।
माधुरी को सब तमाशा देख मजा आ रहा था। आज तो जो फिल्म टेलीकास्ट हुई है विक्रांत को सब बताऊंगी कि इस कसक उर्फ छोटी माँ का पत्ता तो कट गया, पर यार मसाला भी कम है। तुलसी और कुमार रोते हुए मालती के आगे हाथ जोड़ते हैं और मालती संतोष की ओर देखती है। तभी संतोष उसे कुछ इशारा करती है।
ठीक है, इसके अलावा एक और विकल्प है, मगर अगर किसी ने उसे करने से मना किया तो तुम अपना ये सामान अपने घर ही ले जाना।
कसक तुलसी और कुमार रोते हुए एक दूसरे से लिपट जाते हैं। आखिर मालती आगे क्या करने वाली थी जो 20 बरस की कसक की जिंदगी और नरक होने वाली थी। मालती और संतोष की तीर जैसे शब्द न केवल कसक को बल्कि कसक के माँ बाप कुमार और तुलसी के मान और प्रतिष्ठा को भी भेद रहे थे। अगर आपको मेरी किसी बात पर एतबार नहीं है तो चलिए अस्पताल, अभी मेरा टेस्ट कराकर सब काला और सफेद जान लीजिए। पीरियड्स के आधार पर आप कब तक घर की लड़कियों को कदम कदम अपमानित करते रहेंगी माँ जी? हाय हाय मामी जी, अगर बात बाहर पता चल गई तो ठाकुरों की तो इज्जत पीढ़ियों तक मिट्टी में चली जाएगी।
अच्छा, तो अब तेरी ये चालबाजी है, तू चाहती है कि हम तेरे किए कांड बाहर वालों को चीख चीख कर बता दे, और तुम समधी जी, लाज ना आई समधी जी तुमको अपनी ऐसी लड़की हमारे मत्थे मरते हुए जो शादी से पहले ही अपना कुआरापन खो चुकी है। और समधन जी, आपने तो बताया ही होगा अपनी बेटी को कि पति को कैसे खुश रखा जाता है।
माँ जी बस करिए, माँ बाबा आप मत जोड़िए इनके आगे हाथ, मैं आप संग मायके ही लौट जाती हूँ। कसक ने एक पल के लिए जोश में आकर ऐसा कह तो दिया था, मगर तभी उसे अपने भाई बहनों के चेहरे याद आ जाते हैं और वो अपने कदमों को रोक देती है। तभी ये पक रही खिचड़ी में और मसाला डालने के लिए वह माधुरी अपना लैपटॉप लेकर आती है और अनजान बनने का नाटक करते हुए बोलती है, वो दादी, मैं ऐसे ही छोटी माँ को सोशल मीडिया पर फॉलो करने के लिए ढूंढ रही थी तो पता चला इनका तो लड़कों के साथ भी बड़ा ही याराना था। वैसे ये कौन था छोटी माँ? देखो ये लड़का। और माधुरी कसक और अंबुज की साथ वाली फोटो दिखाती है, जिसे देख मालती तो आग बबूला हो जाती है।
वैसे छोटी माँ, ये देखो आपकी शादी के एल्बम में भी नजर आ रहा है।
इतना सुनते ही मालती कसक पर थप्पड़ बरसाने लगती है।
कलमोही, कुलक्षणी, कांड करने के लिए तुझे तेरा शादी का दिन ही मिला था क्या, या उससे पहले तेरे से संबंध थे? यही है ना वो जिसके साथ अपना खुआरापन बांट कर आई है।
माधुरी, ऐसा कुछ नहीं है, तुम तो जानती हो हमारी एज में लड़कों से दोस्ती होना कितना आम हो गया है। अंबुज और मेरे बीच कभी मर्यादा नहीं पार हुई है।
हाँ दादी, ये बात वैसे ठीक है। Like having boys as friend is like common now, but having boyfriend, hmm बाकी तो छोटी माँ है तो आखिर मेरी ही उम्र की ऐसी उम्र में लड़कपन में मन मचल जाता है और ऐसे हो जाता है गलती से प्रेग्नेंट वगैरह। ये सुन कसक को बहुत जोर से गुस्सा आता है और वो माधुरी पर हाथ उठाने ही वाली थी कि माधुरी बीच में कसक का हाथ पकड़कर मोड़ देती है और झटक देती है। सच सुनने में इतनी तकलीफ है ना लड़की, तो कर्म कर, ऐसे कान नहीं, वरना ये ठाकुरों की बस्ती है, एक मिनट नहीं लगेगी उनको तेरे और तेरे परिवार की छीछा लैदर करने में। ऑलराइट? कसक टुकर टुकर माधुरी की ओर देख रही थी। आखिर इतना जहर किसके मन में होता है? कसक उल्टे पांव अपने माँ बाप के साथ लौट जाने का फैसला और मजबूत कर लेती है।
पर बेटा, वापस लौट जाने से भी क्या होगा? इन धूर्त लोगों ने तेरे माथे पर जो कलंक लगाया है, उसके साथ जीना तो मरने से भी बदतर है। बहन जी, मैं हाथ जोड़कर विनती करता हूँ, आप प्लीज थोड़ा धैर्य से हालात को समझें।
समधन जी, माना कि हमारी बेटी के माँ बाप है और बेटी के माँ बाप का कलेजा इस जहान में सबसे मजबूत होता है, जो अपनी पाली पोसी हुई बेटी को एक पल में पराई कर देते हैं, पर सबसे नाजुक हृदय भी हमारा ही होता है। आप जो मेरी बेटी पर इल्जाम लगा रही हैं, वो उसकी जिंदगी को नरक कर देंगे। हाँ, ये बड़ी बातें करने के बजाय अगर तुम अपनी सच्चाई साबित कर सकते हो तो आगे कुछ बोलो। इस कुलक्षणी को अगर अपनी पवित्रता साबित करनी है तो इसे तीन कड़ी अग्नि परीक्षा देनी होंगी।
और ये सुनते ही तुलसी, कुमार और कसक एक दूसरे के चेहरे की ओर देखने लगे। मगर विक्रांत के पापा इस चीज के लिए मानेंगे क्या माँ जी? तभी मालती के पास विनायक का फोन आता है।
बेटा, वो मैंने तुझे बहू के बारे में बताया था ना?
माँ, आप इस घर की बड़ी हैं, जो आपको ठीक लगे वही करिए। मुझे आपके हर फैसले पर पूरा विश्वास है। और हाँ, मैं कुछ दिन घर नहीं आऊंगा, आउट ऑफ स्टेशन जा रहा हूँ। पर जब तक लौटूं मुझे मेरे घर में शांति का माहौल मिलना चाहिए। माँ, कसक को मेरा प्यार देना।
मालती मुस्कुराकर फोन काट देती है।
प्यार देना तो दूर, वह विनायक ने उसे फोन पर क्या क्या कहा ये तक नहीं बताती। विनायक मुस्कुराकर बगल में बैठे अंबुज से हाथ मिलाता है और उसे अटैची भरकर पैसा देता है। बदले में अंबुज उसे एक पैकेट देता है जिसमें कुछ खास ही होगा, जिसके बदले में अंबुज को विनायक से इतना पैसा मिला था।
और अंबुज, ये रहा वो पता जहां तुम्हें अब जाना है। यही है तुम्हारी अगली मंजिल।
अंबुज खुश होकर गाड़ी से बाहर उतरता है। विनायक बगल में बैठे विक्रांत की ओर गुस्से से देखने लगता है।
इस लड़के की उम्र जानते हो? तुमसे दो चार साल छोटी ही होगी, तब भी देखो खुद का अपना नाम बनाने के पीछे कितनी मेहनत कर रहा है। तुम्हारी तरह बाप की फैक्ट्री में नहीं जाता।
विक्रांत को अपने बाप का ताना बहुत चुभता है और वह कांच नीचे कर अंबुज को आवाज लगाता है।
सुनो बच्चे, तुम अगले प्रोजेक्ट में मेरे इस नालायक बेटे को भी साथ लेना, शायद कुछ सीख ही जाए। हरदम बस विदेशी संगीत सुनता रहता है, जिम्मेदारी नाम की चीज ही नहीं है इसमें।
अंबुज हाँ में सिर हिलाता है, पर विक्रांत का ईगो तो हर्ट हो चुका था। वह इसे घूर कर देखता है।
बात हुई मेरी तेरे पति से, और मेरे बेटे की भी यही मंजूरी है। संतोष, इनका फोन छीन ले।
संतोष कुमार तुलसी और कसक तीनों का फोन छीन लेती है। ठकुराइन बनकर आई कसक को एकदम से अपराधी भाव महसूस होने लगा था।
आज से तेरी जिंदगी सन्यासी की जिंदगी से भी गई गुजरी होगी। ये सुख सुविधा से तुम सब वंचित रहोगे, और अगर सब ठीक करना चाहते हो तो तुम्हारे पास दो ही रास्ते हैं। एक, या तो ये कसक तीनों अग्नि परीक्षा में सफल हो जाएं, या फिर मेरे बेटे ने तुमको जितना पैसा दिया है उसका दुगना मुझे लौटा दिया जाए।
ये सुनते ही कुमार अपने हाथ जोड़ गिड़गिड़ाने लगता है।
बहन जी, ये आप क्या कर रही हैं? हमारी बेटी की शादी को अभी दो महीना भी नहीं हुआ है और मैं इतनी जल्दी पचास लाख रुपए कैसे लाऊंगा? ऐसा अनर्थ ना करें।
अपने बाप को ऐसे मजबूर देख कसक विनायक को घर के फोन से फोन करने की बार बार कोशिश कर रही थी, मगर विनायक बिजी होने के कारण फोन नहीं उठा रहा था। रुक जाओ माँ बाबा, मैं जानती हूँ इस दलदल से मुझे खुद को कैसे बाहर निकालना है। मैं अग्नि परीक्षा देने के लिए तैयार हूँ।
मालती ये सुनते ही तालियां बजाने लगती है। संतोष भी मन ही मन खुश हो रही थी।
जितना मैं माँ जी को जानती हूँ, ये मंथरा और शकुनी की भी माँ है। ऐसी वैसी परीक्षा थोड़ी ना देगी छोटी ठकुराइन को। ये जरूर इसका जीना हराम करने वाली है और फिर इसका पत्ता हो जाएगा साफ और फिर मैं बनूंगी बड़ी ठकुराइन।
परीक्षा क्या है वो मैं इसके सामने नहीं बताऊंगी।
कसक कमरे में चली जाती है और मालती उसके माँ बाप तीनों को कड़ी परीक्षाएं बताती है।
पहली परीक्षा, पहली परीक्षा में तेरी बेटी को सात दिन तक अन्न का दाना और जल भी बिना ग्रहण किए रहना होगा। अगर वो गलती से इस परीक्षा में पास हो भी गई तो अगली परीक्षा उसके बाद बताऊंगी, पर इसकी नौबत नहीं आएगी।
ये सुनते ही तुलसी और कुमार के प्राण घुटनों में आ जाते हैं और वो जमीन पर गिर जाते हैं। कुमार ने अपना माथा पीट लिया था।
अरे मेरे राम जी, ये क्या अनर्थ हो गया मुझसे। दूसरे बच्चों की जिंदगी बनाने के चक्कर में मैंने तो मेरी कसक को ही कुएं में धकेल दिया। नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा।
कुमार और तुलसी जाकर कसक को सारी बात बताते हैं।
सब यहाँ तेरे खिलाफ हो चुके हैं। मुझे कुंवर सास से ऐसी उम्मीद नहीं थी।
उस बारिश की रात जब वो घर आकर हमसे तेरा हाथ मांगे थे, तब तो ऐसा लगा था जैसे डूबती कश्ती का सहारा बनकर कोई मसीहा हमारे दर पर आया है। लेकिन हमको क्या पता था कि हमारी बेटी को तो हमने महासागर में डूबने को छोड़ दिया। बेटा, मगर तू चिंता मत कर, तुझे कोई भी परीक्षा देने की कोई जरूरत नहीं है। तेरा ये बाप अपना अंग अंग बेचकर इनके मुंह पर पैसा फेंक कर मारेगा, लेकिन अपने बेटे को यूं जलील नहीं होने देगा।
कसक अपने पिता को सीने से लगाती है और अपनी माँ का सिर सहलाकर दोनों के आंसू पोंछती है। पापा, मैं बेटी हूँ आपकी, कोई अभिशाप नहीं जो अपने पिता का अंग बिकने पर मजबूर कर दूं। और जब मेरा कोई दोष ही नहीं तो किस बात का हर्जाना देंगे आप? जलील तो हम तब होंगे जब बिना गलती इनके पैसे दें।
नहीं, बिल्कुल नहीं। आपकी कसक अग्नि परीक्षा देगी, बिल्कुल देगी। बिटिया मगर बिन खाए पिए तो कैसे रहेगी? माँ बाप की छत्र छाया के बिना जब बेटियां पराए घर में रहना सीख जाती हैं तो ये तो फिर भी बिना भोजन के रहना है माँ। बस माँ, अब बारी सही और गलत की नहीं है, अब बारी है अपमान और मान की, और मेरा खोया मान मैं पाकर रहूंगी। और कसक तुलसी और कुमार के पांव छूकर पहली अग्नि परीक्षा के लिए तैयार हो जाती है। और अगली सुबह जब कसक नहा धोकर बाहर आती है तो मालती, संतोष और बाकी लोग भी बाहर आ जाते हैं। नौकरों, अपना कमरा खाली करो, बिस्तर चटाई वगैरह सब हटा दो वहां से। ध्यान रहे, पंखा, हाथ पंखा, किसी भी तरह का सुख साधन अंदर मौजूद ना हो। और नौकर ऐसा ही करते हैं। मालती कसक को उस कमरे में धकेल कर कमरा बाहर से बंद कर देती है। इसके माँ बाप जरूर चालाकी करेंगे, इसलिए ये ताला अब सात दिन बाद ही खुलेगा। कसक हिम्मत से बिना जल और अन्न ग्रहण किए पूरा एक दिन निकाल देती है। रात का समय होता है। वह बेचारी अपनी साड़ी का एक कोना बिछाकर उसी पर सो जाती है। मच्छरों ने तंग किया, गर्मी ने सताया, पर फिर भी कसक हिम्मत नहीं हारी। हेलो ब्रो, क्या लगता है ये छोटी माँ, आई मीन ये कसक की बच्ची कितने दिन में मर जाएगी?
अरे दादी की दी हुई सजा है, ज्यादा टिक नहीं पाएगी। तू शर्त लगा ले मुझसे, अगर तू जीती तो तेरी गोवा की ट्रिप मेरी पॉकेट मनी से, और मैं जीता तब तो फिर तू सोच ले छोटी, मैं तुझसे क्या कुछ नहीं करवाऊंगा। <laughs>
कसक बेचारी दोनों भाई बहनों के लिए केवल एक शर्त जीतने मात्र का सौदा बनकर रह गई थी। किस्मत भी आपको खुद ब खुद उलझाने का काम खूब करती है और लोग कहते हैं कि सब कुछ लकीरों में लिखा होता है, पर मैं कहती हूँ लकीरें तो बस जिंदगी की रफ कॉपी होती हैं, असल फैसला तो किस्मत ही करती है। कसक सब कुछ हार तो रही थी, मगर फिर भी कसक ने हिम्मत रखी। एक के बाद एक तीन दिन बिना उफ किए निकल जाते हैं। कसक के पास केवल कमरे के कोने में बने बाथरूम के अलावा और कोई जगह नहीं थी। चौथा दिन था। कसक का कमरा रसोई के ठीक बगल में था और मालती ने जानबूझकर उस दिन सोलह तरह के स्वादिष्ट पकवान बनाए, जिसकी गंध कसक के मन को ललचा रही थी। मगर क्या वो सजा पूरी कर पाएगी या फिर कहीं सबके मन में पैदा हुआ शक हकीकत में बदल जाएगा। मालती और संतोष सुबह पहले से ही रसोई में घुसकर खटर-पटर कर रहे थे और अचानक कसक की नाकों में स्वादिष्ट खाने की खुशबू जाने लगती है। खुशबू के कारण कसक भूख से बिलख पड़ती है और अपना पेट पकड़ लेती है। मगर चार दिन से बिना कुछ खाए पिए हुए वह खुद पर कितना ही काबू रख सकती थी। मुझे हर हाल में ये अग्नि परीक्षा को पार करना ही होगा, वरना ये मेरे माथे पर लगा कलंक मुझे और मेरे परिवार को जीने नहीं देगा। और कसक मुंह फेर कर राम जी का जप नाम करने लगती है। माँ जी, ये लड़की तो बाहर आई ही नहीं, खाने में इतना देसी घी डाला पर तब भी इसे तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा।
ये बाहर नहीं आ रही तो क्या? ये खाना तो अंदर जा ही सकता है ना? और तब देखना कैसे ये अपनी परीक्षा में पास होती है।
और मालती एक गर्मा गर्म खाने की थाली कसक के कमरे की खिड़की में रख देती है और पास में एक शरबत का गिलास भी रख देती है। कसक को लगातार उस लाजवाब खाने की गंध आ रही थी और आखिर में वे खुद पर से काबू खो देती है और खिड़की की ओर जाकर खाने की ओर अपना हाथ बढ़ाती है। ये देख मालती और संतोष के चेहरे पर आनंद के भाव थे। विनायक की गाड़ी घर के बाहर आकर रुकती है, जिसमें विक्रांत भी निकलता है और घर के अंदर दौड़ता हुआ अपनी बहन माधुरी के पास जाता है।
क्या अपडेट है? उस छोटी माँ का विकेट गिरा या नहीं?
अब तक तो नो बॉल थी, पर लगता है इस बार तो वो इडियट रन आउट हो ही जाएगी।
हो जाए तो अच्छा है, वरना हमारे अंधे डैड तो हमारे हिस्से का पैसा इसके भाई बहनों और भूखे परिवार को देते रहेंगे।
तुमको पैसे की पड़ी है? मैं तो सोच रही हूँ कि ये इस घर में अगर टिक गई तो ये हम पर हुक्म चलाएगी और मेरी माँ की जगह तो मैं किसी को नहीं लेने दूँगी।
माधुरी और विक्रांत की चिढ़ कसक के लिए बढ़ती हुई जा रही थी। तभी उनकी नज़र मालती और संतोष पर पड़ती है।
हम दोनों की नफरत का कारण तो समझ आता है, मगर ये दादी और चाची इससे इतना क्यों चिढ़ती हैं?
हम्म स्मार्ट हो रहा है तू भाई। ब्रो, मैंने दोनों को बात करते हुए सुना था। दादी कह रही थी कि इस छोटी माँ की जात उन्हें रास नहीं आई, इसलिए वो तो इसे कभी घर में देखना ही नहीं चाहती थी। पता नहीं डैड इसे क्यों ही उठाकर ले आए हैं।
हम्म और चाची, उनका क्या? उनके पेट में क्यों दर्द होता है इस कसक को देखकर?
<laughs> चाची का तो मैं पहले ही समझ गई थी। देख देख, एक बार उधर देख, डैड जब दरवाजे से अंदर आ रहे हैं तो कैसे उन्हें निहार रही है। चाची तो डैड को हासिल करना चाहती है, ताकि दौलत भी उनकी और एक भरा पूरा आदमी भी। और चाची के रास्ते का सबसे बड़ा कांटा बन गई है हमारी छोटी माँ।
ओ तो ये बात है।
दोनों देखते हैं कि संतोष की तो लार ही निकल रही थी विनायक को आता देख। इसका पति सिर्फ़ मेरा होता। पहले जेठानी के मरने का इंतज़ार किया और अब जब वो मर गई तो एक और जेठानी लाकर खड़ी कर दी, बांदरी सी। हाँ।
ये क्या हो रहा है? माँ, कसक कहाँ है?
रुक जा बेटा, ये हम औरतों का मामला है, तू बीच में मत आ।
मामला? कैसा मामला? मुझे कोई बताएगा? हाँ आपने फ़ोन करके कुछ कहा ज़रूर था, मगर मैं अपने काम में लगा हुआ था तो मैंने ज़्यादा गौर नहीं किया। सोचा आप सास बहू की बात है, संभाल लोगी, पर घर में मातम जैसा माहौल क्यों है?
तभी विनायक को कोने में खड़ी तुलसी और कुमार नज़र आते हैं। विनायक उनके पास जाकर हाथ जोड़कर उनके पाँव छूने लगता है। ये देख मालती चिल्लाती है और तुलसी और कुमार भी चौंक जाते हैं।
विनायक, तू घर का मालिक है, मेरा बड़ा बेटा, तू इस गंदगी के पाँव छुएगा?
और तुलसी और कुमार दोनों पीछे हट जाते हैं।
क्या बात हुई? आप दोनों यहाँ ऐसे अचानक और इतने घबराए हुए क्यों हो?
अरे इनसे क्या पूछता है, मुझसे पूछ, मैं बताती हूँ। तू जो इनका पैदा किया हुआ कचरा उठाकर ले आया है ना घर, वो पेट से है, पेट से।
विनायक ये जानकर हैरान था।
माँ, बस, कसक कहाँ है?
तू बात सुन, इधर आ।
देख, मैं तेरी माँ हूँ, इसलिए इतना खुलकर नहीं बोल सकती, मगर तू समझ कि वो नीच लड़की पेट से यानी कि जो सब काम उसने तेरे साथ करना चाहिए था वो उसने कहीं और किया है, और वो तुझे झूठी की हुई मिली है।
विनायक के होश उड़ चुके थे। अपने ही घर की औरत, वो भी उसकी माँ, कसक के लिए ऐसा बोल रही थी। तभी तुलसी विनायक के पास जाकर हाथ जोड़ती है। दामाद जी, हमारी बेटी ऐसी नहीं है, वो कुंवारी ही थी जब इस घर में आई। समधन जी क्या सब कह रही हैं, हमको समझ नहीं आ रहा।
आ, समझ नहीं आ रहा? तीन तीन बच्चे पैदा कर दिए और इतनी आसान बात समझ नहीं आ रही। और वो कुंवारी थी या नहीं, इसी का सच जानने के लिए उसकी अग्नि परीक्षा को सफल करना पड़ेगा। और अगर वो तीनों में से एक परीक्षा में भी असफल रही तो तुम दोनों और तुम्हारी ये बेटी इस घर से लात मारकर बाहर फेंके जाओगे।
कुमार लड़खड़ाती हुई तुलसी को थामता है।
परीक्षा? कैसी परीक्षा? दामाद जी, हमारी नाजुक सी बच्ची को सात दिन तक बिना कुछ खाए पिए उस बंद कमरे में रहना होगा। आप उसकी मदद करो ना, ऐसे तो हमारी लाडो भूख प्यास से तड़प कर मर जाएगी।
विनायक अपनी माँ की ओर देखता है और मालती चिढ़कर मुंह बनाती है।
कोमल सी बेटी, हाँ, गैर मर्दों के बिस्तर तक जाते हुए चोट नहीं लगी उस कोमल बेटी को। हाँ, जैसी बेटी वैसे तुम दोनों, फर्जी एकदम।
माफ करना समधन जी, हम लोग औकात में छोटे जरूर होंगे, मगर हम लोग फर्जी नहीं हैं। मेरी बेटी की रगों में अपने बाप का खून है और इस माँ का दूध है। वो मर जाएगी मगर अग्नि परीक्षा से मुंह नहीं फेरेगी।
<laughs> संतोष, सुना तूने क्या बोली है? फिर से बोलना। <laughs>
माँ जी,
अब तक तो तेरी बेटी पकवान से सजी थाली को चट कर गई होगी, चौथे दिन में ही ढेर हो गई वो तो। <laughs>
विनायक दोनों पक्षों की बात को सुन समझ पाता कि तभी कसक के कमरे से थाल गिरने की आवाज आती है।
लो चलो जी, अपनी बेटी के बारात ले चलो।
और सब लोग कमरे को खोलते हैं। तभी अंदर से उछलकर एक बिल्ली दौड़कर बाहर आती है। उसे देख सब सहम जाते हैं। सब देखते हैं कि बिल्ली ने खाने की थाल में पंजा मारकर पूरा खाना बिखेर दिया था। आखिर वहां हुआ क्या था? कसक खिड़की के पास बढ़ ही रही थी कि तभी उसे अपनी खुददारी याद आती है। भूख से मर गई तो शहीद कहलाऊंगी और जिल्लत से मर गई तो कलंकित। नहीं कसक, तुझे कलंक मंजूर नहीं है। कसक अपना दुपट्टा उठाकर पेट पर कसकर बांध लेती है। उसका पेट भूख से जोर से आवाज कर रहा था। वह भूख से बिलख कर चीखने लगती है। आह, माँ, काश ये भगवान के पेट ही ना देता तो मुझे भूख भी ना लगती। मुझ जैसे लाखों लोग ऐसे ही कहीं ना कहीं हो रही तड़प से बच जाते। शक्ति दे माँ।
खाना खा लो तुलसी, तुमने तीन दिन से कुछ नहीं खाया है।
वहां मेरी बेटी भूखी है और मैं अपना पेट भर लूं। क्या मेरे मुंह को जाने वाले ये कोर उसकी भूख को शांत कर सकते हैं? एक माँ का सारा खून जल जाता है जब उसका बच्चा एक वक्त पर भूखा रह जाता है, लेकिन यह मेरी कसक ने चार दिन से कुछ नहीं खाया। नहीं खाना जी, नहीं खाना। आप खाइए, कम से कम हम में से एक के कांधे तो मजबूत रहे, ताकि अगर हमारी अर्थी उठानी पड़े तो इन बेगैरत इंसानों की मदद न लेनी पड़े।
कुमार तुलसी अपनी बेटी की पीड़ा देख एक दूसरे से लिपटकर फूट फूट कर रोने लगते हैं। सृष्टि रचाने वाले ने भी खूब लिख डाला कि इंसान का दर्द समझने के लिए सिर्फ एक ही मशीन बनाई है, उसके माँ बाप कहते हैं। दूसरा कोई साथी, कोई रिश्ता आपके दर्द को चमड़ी के भीतर महसूस करने नहीं आता है। यहाँ माँ तो अपना कलेजा भी काट कर औलाद के नाम कर देती है। उधर कसक भूख से लगातार बिलबिला रही थी।
आ, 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 अब नहीं हो रहा, अब नहीं हो रहा और इस सजा से तो अच्छा मुझे रूखी सी मौत तो मंजूर है। नहीं हो रहा माँ।
कसक आंखों में आंसू लिए उसे आंख बंद कर कर अंबुज को याद कर रही थी। दूसरी ओर कसक की याद करते ही अंबुज के सीने में दर्द हो उठता है। कसक को अंबुज का चेहरा याद आ रहा था।
जानती हो तुम मुझे क्यों पसंद थी कसक? क्योंकि तुम्हें रोटी की भूख नहीं, लड़ने की भूख थी। तुम कभी हार नहीं मानती थी। तुम्हें करना होगा, हमारे प्यार की पवित्रता के लिए करना ही होगा।
और कसक फिर आंसू पोंछ लेती है। कसक के भूखे पेट की आवाज के बीच एक अलग सी आवाज आ रही थी। कसक ध्यान से सुनती है तो वहां एक कोने में एक बिल्ली दुबकी हुई थी और वो उसके पास जाकर देखती है। उसे देख लग रहा था कि बिल्ली काफी समय से यहाँ बंद रह गई है, जिस कारण उसे भूख भी लगी है। कसक उसे गोदी में उठाकर चटाई पर ले आती है।
क्या हुआ? तू क्यों भूखी है पागल? कहीं तुझसे भी तो किसी ने अग्नि परीक्षा तो नहीं मांग ली? नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि तू तो जानवर है और जानवरों में तो ममता, दिल और इंसानियत सब होता है। कि तो इंसान ही है जिसमें दिल, दया, करुणा की जगह सिर्फ हैवानियत भरी हुई है। पर रुक तू, मैं तुझे खूब सारा खाना देती हूँ।
और कसक बिल्ली को खिलाने को वो थाली उठाकर अंदर ले लेती है और शरबत का ग्लास भी। बिल्ली मजे से खूब खाती है और शरबत तो चाट कर मुंह बनाकर लात मारते हुए उसे गिरा डालती है, जिसकी आवाज से सब अंदर आए थे। बिल्ली थाल में उछल कूद कर रही थी कि दरवाजा खुलता है और कसक। सब लोग बिल्ली को देख समझ जाते हैं कि खाने के साथ जो कांड किया है वो इसी ने किया है।
समधन जी, कहा था ना हम फर्जी नहीं हैं।
और सब देखते हैं कि वहां कोने में चटाई पर कसक बेहोश पड़ी थी। उसे ऐसा मुरझाया देख सब चिंतित हो उठते हैं। अरे अरे, लगता है कमजोरी से ये हालत हो गई। कोई बात नहीं, जिद छोड़ दे अग्नि परीक्षा की। हम मान लेंगे कि कुंवारी ना सही पर हमारी मेहमान की जैसी थी, और फिर तुम इसे घर ले जाना।
तुलसी कुमार कुछ नहीं बोलते। संतोष पानी का गिलास लाती है और विनायक को देती है। लो जेठ जी, इस बेचारी को पानी पिला दो, थोड़ा अच्छा महसूस करेगी।
विनायक कसक के करीब जाकर उसका सिर अपनी गोद में रखता है और उसके मुंह पर पानी का ग्लास रखता है। संतोष और मालती एक दूसरे को देख बड़े ही खुश हो रहे थे।
मम्मी जी, ये तो सांप भी मर गया और लाठी भी बच गई।
अब इसकी अग्नि परीक्षा तो गई। कसक अभी भी बेहोश थी। क्या वक्त पर होश में आकर कसक अपनी आन को बचा पाएगी या कलंक के सहारे ही आगे भी जिएगी? जानने के लिए देखते रहिए छोटी माँ केवल love city पर। Thanks for watching.